नमस्कार दोस्तो मैं अंकित पर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल अंकित पर्मा और एच्पी नॉटिकेशन में तो दोस्तो जैसर कि आप थमनेल पर देखी चुके हैं जो ताला ख़बर ब्रेकिंग न्यूज आजी अभी की कि हिमाचल प्रदेश म बिल्कुल भी न भूले हैं ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नॉटिकेशन सबसे पहले पहुंच सके चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो देख सकते हैं ताला ख़बर ब्रेकिंग न्यूज आई है हिमाचल में हाथसा स्कूली बच्चों को लेकर जा रही जीप स स्कूली स्कूल की जीप जो है अन्यंत्रित होकर खेतों में जा पहुंची हाथसे के समय इस स्कूल जीप में 7-8 बच्चे सवार थे सभी बच्चे पूरी तरह से सुरक्षित हैं और एक दो बच्चों को मामूली चुटे आई हैं मेरी जानकारी के इनसार हाथसा आज सुब कब बताया जा रहा है यह स्कूल जीप बच्चों को उनके घरों से लेकर स्कूल ले जा रही थी कुमारणा के पास एक लिंक रूल पर जो है जीप अन्यंत्रित हो गई और खेतों में जा पहुंची गनीमत या रही कि जीप ने पल्टा नहीं खाया और सीधे खेतों में जा कर हाथसे की जांच परतार शुरू कर दी है डियस्पी सारका घार टेलक राज शांडिल ने हाथसे की पोश्टी की है उन्होंने बताया कि हाथसा किन कारणों से हुआ है इसकी जांच की जा रही है सबी बच्चे पूरी जार से सुरक्षित है तो दोस्तों यह थी ताज़ा आगर ब्रेकिंग न्यूस हिमार्चल प्रदेश की डेश्टिक मंडी से साथ से आठ बच्चे सबार थे जिन में से जो है चोटे किसी को नहीं आए दो एक दो बच्चों को मामूली चोटे आए अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया वीडियो को शेयर कर दे ह और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें ताकि आप तक हिमार्चल प्रदेश की हर नाटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके दन्यवाद जैए जैवाद